तो बच्चों आप सभी का स्वागत है। तो आपका गणित का एग्जाम कल 27 फरवरी को है, ठीक है ना। तो देखो जो भी आज प्रश्न करवा रहा हूँ ये महत्वपूर्ण है, तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। जो भी प्रश्न करवाऊंगा वो महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको इसको इसको सीख कर जाना है, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर समय बहुत ही कम है, जल्दी जल्दी स्टार्ट करते हैं। प्रश्न यहाँ पर देखो छः नंबर का प्रश्न है, ठीक है ना। एक ठोस एक शंकु के आकार का है, मतलब एक ठोस है जो शंकु के आकार का है, मतलब बिल्कुल ऐसे एक ठोस एक शंकु के आकार का है। तो यहाँ पर हो गया शंकु, तो शंकु ऐसे बना दो, बन गया शंकु, ठीक है ना। एक ठोस एक शंकु के आकार का है जो एक समान आधार, ठीक है ना, शंकु का आधार का है तो शंकु के मतलब त्रिज्या बना दो, यहाँ पर त्रिज्या, तो ये वाला त्रिज्या हो गया, ये शंकु का बाबू ऊंचाई हो गया तो ऊंचाई हो गया, ये वाला इसकी तिरछी ऊंचाई मतलब एल हो गया, एल, ठीक है ना, शंकु, ठीक है ना। जो एक समान आधार त्रिज्या के अर्ध गोले पर अध्यारोपित है, मतलब अर्ध गोला मतलब ऊपर से मतलब नीचे से अर्ध गोला इस पर रखा गया है, मतलब अर्ध गोला नीचे है, समान आधार की त्रिज्या मतलब अर्ध गोला का भी त्रिज्या कितना है, आर है, मतलब ऐसे चित्र है। यदि अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ, ठीक है ना, तो अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ क्या होता है बाबू, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। बोला यदि अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ, तो अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, तो इसलिए यहाँ पर लिख दिया हूँ, यहाँ पर लिख दिया हूँ टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे तो टू पाई आर स्क्वायर, यदि अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ तथा शंकु का वक्र पृष्ठ समान है, तो शंकु का वक्र पृष्ठ होता है बाबू पाई आर एल, दोनों का है समान है तो बीच में बराबर लगा दोगे। तो बोला है शंकु की त्रिज्या, मतलब शंकु की त्रिज्या मतलब आर, और शंकु की ऊंचाई, ऊंचाई का मतलब एच में अनुपात ज्ञात कीजिए, अनुपात का मतलब बटा, मतलब आर बटा एच का मान ज्ञात करना है, ठीक है ना, मतलब आर बटा एच का मान ज्ञात करना है, मतलब शंकु की त्रिज्या आर और ऊंचाई मतलब एच, इसमें मान ज्ञात करना है। तो देखो बाबू इधर पाई तो इधर पाई कैंसिल आउट हो गया, इधर बचेगा two R square equal to में आर और एल, ठीक है, बचेगा। एल क्या है, तिरछी ऊंचाई है, तो शंकु का तिरछी ऊंचाई क्या होता है, एल स्क्वायर बराबर होता है R square plus H square, ठीक है, ठीक है बाबू। तो देखो यहाँ पे दो आर से आर कैंसिल आउट हो गया, तो बचेगा two R equal to L square, तो एल स्क्वायर एल, ठीक है ना, आर से आर कट गया जाएगा, इधर आएगा कट जाएगा, तो टू आर बराबर एल हो जाएगा। अब क्या करो, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दो, तो टू आर का स्क्वायर इधर बराबर में इधर एल का स्क्वायर। आराम से देखो, बिल्कुल शांति से मन से देखो, ठीक है ना, जल्दीबाजी कोई नहीं है। तो ये ये वाला हो जाएगा वो चार आर का स्क्वायर इक्वल टू में एल का स्क्वायर, तो चार आर का स्क्वायर इक्वल टू में एल का स्क्वायर, तो एल का स्क्वायर का सूत्र यहाँ पर देखो क्या है, R square plus H square. बताइए अब आर स्क्वायर प्लस में इधर गया तो माइनस में, तो चार R square minus R square equal to में एच का स्क्वायर, तो चार आर स्क्वायर में से आर स्क्वायर घटाओगे तो तीन आर स्क्वायर इक्वल टू में एच स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए अब बाबू यहाँ पर देखो, अब क्या करेंगे, देखो यहाँ पे एच स्क्वायर यहाँ पर गुणा में एक लिख सकते हो। अब एच स्क्वायर गुणा में इधर गए तो भाग में, तो हो जाएगा तीन आर स्क्वायर बटे में एच स्क्वायर इक्वल टू में यहाँ पर वन। अब तीन गुणा में इधर गए तो बटे में, तो क्या हो जाएगा R square H square equal to में एक बटे में तीन। हमें मान ज्ञात करना है आर बटे एच का, तो यहाँ पर स्क्वायर है इधर जाएगा तो रूट में, तो इधर बचेगा आर बटे में एच इक्वल टू इधर हो जाएगा रूट में एक बटे में तीन, ठीक है। तो हो जाएगा आर बटे में एच इक्वल टू, देखो रूट से बाहर एक हो जाएगा और नीचे तीन, ठीक है ना। तो आर बटा मतलब अनुपात, मतलब अनुपात लगा सकते हो एच इक्वल टू में एक अनुपात में तीन, ठीक है। तो आर आर अनुपात एच का मान कितना निकलेगा, एक संबंध है तीन, ठीक है। तो इतना उत्तर हो जाएगा, अनुपात कितना हो जाएगा एक संबंध है तीन। बढ़िया प्रश्न था, छः नंबर मिल जाएगा, बढ़िया से लिख दोगे। ये वाला प्रश्न देखो, ये वाला प्रश्न आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। देखो ध्यान से, ये भी छः नंबर का है अथवा में, अगर ऐसे प्रश्न आएगा तो क्या बनेगा, बारह सेमी, सोलह सेमी और बीस सेमी व्यास वाले, व्यास दिया है, ठीक है ना। मतलब एक, मतलब यहाँ पर देखो एक बारह सेमी है, व्यास वाले तीन ठोस गोले, मतलब गोला है, देखो बारह सेमी है, दूसरा बाबू दूसरा का व्यास कितना है, दूसरे का व्यास सोलह है और एक मतलब बीस है, तो तीन को बनाओगे ना तो तीन को हम बना रहे हैं, तो तीन को यहाँ पर बनाओ, सबसे पहले तीन को बना रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है ना, तीन को बना दिए। तो तीन को गोले को पिघला कर एक ठोस गोला बनाया जाता है, मतलब तीनों को पिघला कर मतलब एक बड़का चूक बनाया जाता है, तीनों को पिघला कर एक बड़का बनाया जाता है, मतलब इन तीनों को पिघला कर मतलब इस गोला, इस गोला, इस गोला, ये तीन गोलों को पिघला कर एक बड़का गोला बनाया जाता है, ठीक है। बोला है इस ठोस गोले का व्यास ज्ञात कीजिए, मतलब इसका व्यास ज्ञात करना है, इन तीनों को व्यास दिया है, इसको व्यास ज्ञात करना है। देखो बाबू कॉन्सेप्ट समझिए, जब भी पिघला कर बोलेगा, अगर प्रश्न में पिघला कर बोलेगा तो उसके लिए क्या करते हैं, आयतन बराबर कर देते हैं, ठीक है। तो देखो इसमें बाबू इसका व्यास कितना है, तो देखो व्यास लिख दो, व्यास देखो बारह सेमी है तो बारह सेमी, इसका व्यास सोलह है तो व्यास हो जाएगा सोलह, इसका व्यास बीस है तो इसका व्यास कितना हो जाएगा, इसका व्यास हो जाएगा बाबू बीस। तो इसका बाबू त्रिज्या कितना हो जाएगा जी, व्यास के आधा त्रिज्या होता है तो इसका त्रिज्या छः हो जाएगा, इसका त्रिज्या बाबू कितना हो जाएगा, इसका त्रिज्या आठ हो जाएगा, इसका त्रिज्या कितना हो जाएगा, इसका त्रिज्या बाबू दस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसके त्रिज्या का बाबू आर वन मान लो पहला है तो आर वन या are to या आर थ्री, तो देखो आर वन का मान बाबू छः है तो आर वन बराबर छः दिख रहा होगा आपको, ठीक है। Are to का मान कितना है, आठ है, are to का मान आठ, आर थ्री का मान कितना है, दस, ठीक है। और इस, इस गोले का त्रिज्या मान लो, इस गोले का वजन बड़का गोला है उसका त्रिज्या कैपिटल आर, ठीक है। अब देखो बाबू सब गोला है, तो इन तीन गोले को पिघलाकर एक बड़का गोला बनाया गया है, मतलब इसको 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 मतलब तीनों को मतलब पिघलाकर मतलब प्लस में करके तीनों को पिघला कर एक, तीनों को पिघला कर एक बड़का चीज बनाया दिया जाता है। जब भी सवाल में पिघला कर आता है ना तो आयतन बराबर करते हैं, क्या करते हैं, आयतन बराबर करते हैं। तो गोले का आयतन क्या होता है, चार बटा तीन पाई आर का क्यूब, तो चार बटा तीन, इस गोले का आयतन होगा चार बटा तीन पाई आर वन का क्यूब, आर वन का क्यूब, यहाँ पर प्लस है तो प्लस, उसके बाद से इसका आयतन कितना हो जाएगा चार बटा तीन पाई are to का क्यूब, are to का क्यूब, फिर से बाबू प्लस है तो प्लस, इसका आयतन कितना होगा चार बटा तीन पाई आर थ्री का क्यूब, तो आर थ्री का क्यूब, ठीक है। तो तीनों का आयतन, उसके बाद से इसका आयतन कितना होगा, आयतन मतलब तीर है, मतलब इन, इन तीनों को पिलाकर इसको बनाया जाता है, इसका मतलब आयतन बराबर कर देंगे, तो यहाँ पर बराबर लगाओगे गलती से तो बराबर, उसके बाद से चार बटा तीन पाई, इसका देखो त्रिज्या कितना है, कैपिटल आर है, तो कैपिटल आर का क्यूब, गोले का आयतन यही होता है चार बटा तीन पाई का आर का क्यूब, ठीक है ना बाबू। इसमें देखो, इसमें भी चार बटा तीन पाई है, इसमें भी चार बटा तीन पाई है, इसमें भी चार बटा तीन पाई है, तो क्या करेंगे, चार बटा तीन पाई कॉमन कर लेंगे, तो चार बटा तीन पाई कॉमन कर लोगे तो क्या हो जाएगा, आर वन का क्यूब प्लस are to का क्यूब प्लस उसके बाद से आर थ्री का क्यूब, उसके बाद से बराबर का बराबर हो जाएगा, उसके बाद से चार बटा तीन पाई बड़का आर का क्यूब, ठीक है। अब अब इससे और इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है ना, दोनों तरफ बराबर है तो बराबर के इधर भी इधर भी तो कैंसिल आउट होगा, तो काट दिए। आर वन का, आर वन का मान देखो कितना है, छः है, तो आर वन के स्थान पर क्या हो जाएगा, छः का क्यूब प्लस are to के स्थान पर आठ है तो क्या हो जाएगा, आठ का क्यूब प्लस आर थ्री के स्थान पर बाबू कितना है, दस, तो दस का क्यूब इक्वल टू यहाँ पर कैपिटल आर का क्यूब ज्ञात करना है, ठीक है। तो बाबू आर छः का क्यूब कितना होता है, छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, आठ का क्यूब कितना होता है पाँच सौ बारह, दस का क्यूब कितना होता है एक हज़ार, इक्वल टू में कैपिटल आर का क्यूब। अब सबको जोड़ दो बाबू, दो सौ सोलह, पाँच सौ बारह, उसके बाद से एक हज़ार, सबको जोड़ना है, ठीक है ना। एक मिनट रुको, अगर अब तुम्हें क्यूब निकालना नहीं जानते हो ना, देखिए यहाँ पर छः का क्यूब है, अगर क्यूब निकालना नहीं जानते हो तो इसका मतलब क्या होता है, छः गुणे छः गुणे छः, ठीक है बाबू। इसका मतलब छः गुणे छः कितना हो जाएगा, छत्तीस गुणे छः, तो छत्तीस में छः से गुणा कर लेना है ऐसे, तो छः के छत्तीस के छः हासिल तीन, छः तीन अठारह, अठारह तीन इक्कीस, तो दो सौ सोलह हो जाएगा, ऐसे निकलता है। तो सबको जोड़ोगे तो बाबू देखो छः दो कितना हो जाएगा आठ, एक एक कितना हो जाएगा दो, पाँच दो कितना हो जाएगा सात, और एक का एक, मतलब सत्रह सौ अट्ठाईस कितना आ जाएगा, सत्रह सौ अट्ठाईस इक्वल टू में आर का क्यूब। तो सत्रह सौ अट्ठाईस किसका क्यूब है बाबू, बारह का क्यूब होता है, इक्वल टू में आर का क्यूब। तो क्यूब से क्यूब कटेगा तो आर का मान कितना आ जाएगा, यहाँ पर देखो बारह, ठीक है ना, आर का मान कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा। आगे समझ में, तो इसका मतलब ये बड़ा वाला गोला है, इसका त्रिज्या कितना आ गया बारह, तो इसका त्रिज्या आ गया है बारह। अगर बाबू त्रिज्या बारह आ गया तो इसका व्यास कितना हो जाएगा, बारह का दुगुना, तो बारह का दुगुना कितना होता है? चौबीस, ठीक है। त्रिज्या बारह तो व्यास कितना हो जाएगा बाबू? चौबीस हो जाएगा, ठीक है। अगर त्रिज्या बारह आ गया तो व्यास कितना हो जाएगा? चौबीस हो गया, ठीक है।